Hello everyone, welcome back to my channel.
दोस्तों, सर्दियाँ चल रही हैं और टमाटर की चटनी की बात ही कुछ और होती है। लाल टमाटर की चटनी तो आप सबने खूब खाई होगी। आज आपको बताऊंगी हरे टमाटर की ऐसी चटनी कि आप लाल टमाटर की चटनी खाना भूल जाएंगे। तो इंग्रेडिएंट आपने देख ही लिए। तो सबसे पहले आपने जो है एक कोई भी पैन या कढ़ाई ले लेना है। इसमें डालेंगे हम दो छोटी चम्मच तेल, सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। आप यहाँ पे रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, लेकिन चटनी में मस्टर्ड ऑयल रखेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा टेस्ट आपका जो है चटनी का। तो अब यहाँ पे इस ऑयल को हमें मीडियम गरम कर लेना है। और दूसरी साइड मैंने टमाटर को इस तरीके से काट लिया है जैसे कि हम रफली काटते हैं, हल्का मोटा मोटा। अब करना ये है कि इस पैन में रख देना है हमें। तो अगर आप कढ़ाई लेंगे तो ये वाला प्रोसेस नहीं कर पाएंगे, और अगर आप ऐसे में तवा ले सकते हैं, अगर आपके पास पैन नहीं है तो जो रोटी वाला तवा है उसमें बना सकते हैं इसे आप। इस तरीके से हम इसे लगा देंगे और मीडियम फ्लेम करते हुए दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। और अब ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं कि अभी जब मैं इसे फ्लिप करूँगी, यानी टमाटर के पीसेस को मैं पलटूँगी, तब आप देखेंगे कि क्या मैजिक हुआ है और टेस्ट कहाँ से आएगा। हरे टमाटर का जो टेस्ट होता है आप सब जानते हैं, थोड़ा सा अजीब सा होता है, कच्चा कच्चा सा, जो ज़्यादातर लोगों को पसंद नहीं आता है। और जब हम उसकी डायरेक्ट ऐसे ही चटनी पीस लेते हैं धनिया मिर्च वगैरह डाल के, तो वो टेस्ट नहीं आता है, पानी भी छोड़ देता है टमाटर जो है, और चटनी जो है गाढ़ी नहीं बनती है। तो दो मिनट बाद जो है हम इस तरीके से टमाटर को पलट देंगे। टमाटर में अच्छा सा डार्क कलर आ जाना चाहिए। इससे क्या होगा, जो टमाटर है वो हल्का सा इसका जो कच्चापन है वो तो ख़त्म हो ही जाएगा, साथ ही साथ में इसकी जो स्किन है वो सॉफ्ट हो जाएगी, जिससे जो है और टमाटर जब की चटनी जब हम पीसेंगे, जब बनाएंगे तो उसका टेक्सचर भी चेंज हो जाएगा, टेस्ट तो बदल ही जाएगा पूरी तरीके से। अब आप लोग सोच रहे होंगे कई बार कि टमाटर हम भून भी तो सकते हैं, भूनने का टेस्ट अलग होता है क्योंकि ये कच्चा टमाटर है तो इसे थोड़ा सा पकाना पड़ता है इस तरीके से। तो आप मेरे बताए तरीके से एक बार चटनी बना के देखिए, आपको बहुत टेस्टी लगेगी। तो देखिए सारे पीसेस में जो है टमाटर के सभी टुकड़ों में कितना अच्छा सा कलर आ गया है। टमाटर हल्के सॉफ्ट हो गए हैं क्योंकि ये ताज़े टमाटर थे, ऑर्गेनिक गार्डन के ही टमाटर थे हमारे। सो ये बहुत ही कड़क टमाटर थे एकदम, यानी खूब हार्ड थे। कच्चे तो टमाटर आप सब जानते ही हैं कि हार्ड ही होते हैं। सो अब हमने जो है गैस को ऑफ कर दी थी। टमाटरों को थोड़ा सा ठंडा करेंगे, मिक्सर का जार ले लेंगे, आप सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं। इसमें डाली है मैंने लहसुन की कलियां चार से छः के लगभग, तो लहसुन थोड़ी सी ज़्यादा ही आप डालिएगा। इसमें डाल लेंगे स्वाद के अनुसार हरी मिर्ची, तो मैंने ले ली है दो हरी मिर्ची क्योंकि ये बहुत ही तीखी हैं। और अब आप सब जानते हैं हरी धनिया के बिना तो सर्दियों की कोई भी डिश अधूरी है, खासकर चटनी। तो इसमें आप हरा धनिया डाल लीजिए, जितना आपके पास रखा हो उतना डाल सकते हैं, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा भी डाल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। सो अब हम यहाँ पे जो है डाल लेंगे थोड़ा सा जीरा, कच्चा जीरा है ये, तो आधा छोटी चम्मच मैंने यहाँ जीरा डाला है। मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटरों से ये चटनी बना रही हूँ, यहाँ पे दो टमाटर लिए हुए हैं। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नींबू, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालेंगे, वन टीस्पून जितना इसका जूस डालेंगे। तो मैंने एक चौथाई नींबू इसमें डाला है काट करके।
इसका रस। और अब यहाँ पे जो है अदरक भी डाल सकते हैं हम, नमक डालेंगे तो नमक पहले आप शुरू में थोड़ा कम ही डालिएगा, बाद में हम इसे एडजस्ट कर लेंगे। और सिंपल जैसे हम कोई दूसरी चटनी बनाते हैं ना उसी तरीके से अभी इसमें हम बिल्कुल थोड़ा सा डालेंगे शक्कर यानी शुगर, तो बहुत थोड़ी सी एक चौथाई छोटी चम्मच और आधा इंच अदरक का टुकड़ा छिलका निकाल करके आपको डालना है इसमें। शक्कर बहुत ज़रूरी है, टमाटर का जो कच्चापन होता है उसे बैलेंस करेगा, नींबू के साथ में भी बहुत बहुत ही अच्छा जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि शक्कर बहुत ज़्यादा ना हो जाए, मिठास इसकी आपको पता नहीं चलनी चाहिए जब आप खाएं चटनी तो। अब हम डाल देंगे इसमें जो टमाटर है हमारे थोड़े ठंडे हो गए हैं तो टमाटर को डाल देंगे। इस तरीके से आप कितने भी टमाटर की चटनी बना सकते हैं, बहुत ही कमाल की चटनी बनके तैयार होती है। अब इसमें मैं बहुत ही थोड़ा सा पानी लूँगी। आप चाहे तो इसे अगर एकदम गाढ़ी गाढ़ी चटनी बनाना चाहते हैं ना तो आप इसमें बिल्कुल भी पानी मत डालिए और इसे ऐसे ही पीस दीजिए। अगर आपको दरदरा दरदरी चटनी खाना पसंद है तो आप जो है थोड़ा सा इसे दरदरा पीस लीजिए। उसके लिए मिक्सी को आप ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके चलाइएगा, बस दो तीन बार में ही दरदरी हो जाएगी। चिकनी चटनी पसंद है तो आप अपने मन मुताबिक पीस सकते हैं। यहाँ पर टमाटर की चटनी बिल्कुल हमारी बन करके तैयार हो चुकी है। बहुत ही चटपटी तीखी चटाकेदार चटनी बन के तैयार हुई है। आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कमेंट कर सकते हैं अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है तो। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी और वीडियोज़ के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।